रहुल गांदी एक ड्रग्ड प्रिदर है, ऐसा बूल दिया सब भारतिये जनता बीजेपी is drunk with power and drugged with arrogance भारतिये जनता पार्टी के प्रदेश अधक्ष का दिमा की संतूलन खराब हो गया है ऐसा लगता है कि दो लाख करोड के ड्रग्स जो हडानी पोर्ट गुजरात से आये थे 25,000 किलो जिसमें से बाजार में हैं, क्या कहीं उनकी उन में से कोई ड्रग्स तो नहीं उनने ले लिए लगता है कि उन्हें ड्रग्स रिहाबिलिटेशन सेंटर में बीजेपी को बगेर देर के फोरण दाखिल करवा देना चाहिए जोकि इस परकार के बेवकूफाना, उट पटांग और पागलपन का बयान केवल वो व्यक्ति दे सकता है जो धोर नशे की हालत में है साथियों आज मुद्दा किवल है, पेट्रोल के दाम 110 रुप्या लीटर हो गए, डीजल का दाम 100 रुप्या लीटर को पार कर गया रसोई गैस का सेलेंडर 925 रुप्या है, हर रोज सुबह दाम बढ़ जाते हैं, खाने का तेल 200 रुप्या लीटर है किसान की तुवर दाल जो अभी ठीक बिक रही है, उसके एक रेट कम करने के लिए मोदी जी ने जनवरी 2021 तक विदेश से तुवर दाल का आयात कोल दिया है किसान लुट रहा है, नौजवान बेरोजगारी के साई के अंदर है, ये मुद्दे हैं, मुद्दे समाज को बाटने के नहीं, मुद्दे समाज की समस्याओं का हल निकालने के हैं, पर जो व्यक्ति अपना दिमाकी संतूलन खो बैठे, उसे पागल खाने में बरती करूए करनाटक के लूग में को, कि एक राजनितिक दल जो केवल बीजेपी की मदद के लिए उमीदवार खड़े करता है, वो किसकी तरफ खड़े हैं, वो भाजप्पा की तरफ हैं, या फिर भाजप्पा से लड़ने में देश की जनता के साथ हैं